नमस्कार बहुत स्वागत आखिरकार चुनाव तारीखों का एलान हो गया जम्मू कश्मीर और हरियाना में चुनावी शेड्यूल सामने आ गया है उम्मीद तो महराश्ट और जारखन को लेकर भी थी लेकिन बहुत सारे सवाल टाल दिये गए एलान से पहले ही कॉंग्रिस ने क्या कुछ कह दिया वो भी जानना जरूरी है लेकिन उससे पहले शेड्यूल की बात कर लें चुनाव की बात कर लें जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में 18 सेतंबर, 25 सेतंबर और एक अक्टूबर को मदान होगा एक शेकारे को भी मदान केंदर बनाया गया, उसमें तीन वोटर जो है वोट करेंगे एक और दिल्चास बात है कि सिर्फ 90 सेतों पर चुनाव होने लेकिन विधान सेतों के लिहाज से सीते हैं 114 हर्याना में एक अक्टूबर को मदान होगा, दोनों राज्यों की जो काउंटिंग है वो चार अक्टूबर को होगी, चार अक्टूबर को साफ हो जाएगा कि आपने किसे जनादेश दे दिया है, जम्मू कश्मीर विहत महतुकून है, परीसीमन के बाद 90 विधान सवा सीटें हैं, इस बार 3 सीटें बढ़ाई गई हैं, पिछले बार 87 सीटों पर चुनाव हुए थे, मजदार बात तो ये भी जान लीजिए कि पाक अधिकृत कश्म था, केंदर शाषिट प्रदेश बनने के बाद यहां LG प्रशाशक थे, विधान सवा चुनाव को लेकर चुनाव आयो की टीम ने 8 और 9 अगस्त को जम्मू कश्मीर और 12-13 अगस्त को हरियाना का दोरा किया था, जम्मू कश्मीर के चुनाव किसी इतिहास से कम नहीं होंगे 370 हटने के बाद हो रही यह चुनाव इतिहास के पन्नों में दर्ज होंगे, सुप्रीम गोट ने चुनाव को लेकर 30 सेतंबर तक चुनाव करवाने के निर्देश पहली दे दिये थे, थोड़ा सा इतिहास और 2019 में जब जम्मू और कश्मीर पुनर गठा नधीनियम 2019 के जर सीटें जम्मू और एक कश्मीर में शामिल की गई, जम्मू संभाग की बात कर ली जाए तो 43 सीटें हैं, कश्मीर संभाग की बात की जाए तो 47 सीटें हैं, राजी का विशेश दर्जा खत्म होने के बाद यहाँ पहली बार विधान सभा चुनाव हो रहे हैं, पिछले संबर 2014 के आसपास हुए थे यानि 10 साल पहले पहले पहली बार बीजेपी सब्ता की हिस्सेदार भी बनी थी पीड़ीपी के साथ मिलकर सरकार भी बनी लेकिन महभूबा मुफ्ती से यह जो दोस्ती थी वो जादा चल नहीं पाई अब वापस चुनाओ तारीखों पर आते हैं एक एहन सवाल ये भी बना हुआ है कि पिछले करीब 67 दिनों में लगातार यहां आतंकी हमले हुए हैं 18 जमान शहीद हुए हैं इससे लिकर सियासत भी हो रही है सवाल भी उठ रहे हैं हर्याना का छोटा सा इंट्रो जान लीजे हर्याना में सिर्फ एक चरण में वोटिंग होनी एक अक्टूबर को और यहां पर वोटें हो जाएगी चार तारिक को नतीजे है जाएंगे एक को मंगलवार है चार को शुकरवार है खेर हर्याना का चुनाओ इस वज़े से भी एहम होगा क्योंकि यहां बड़ी राध्याते उथल पुथल रही है लोग सभा चुनाओ लड़ने के लिए राजी के मुख्यमंत्री पत से उन्हें हटा कर नायब सिंग सैनी को नया सीम बनाया गया था हर्याना विदान सभा नबे सदस्टी है बहुमत का अगड़ा 46 है यहां पे तक्रीबं दो करोड वोटर है और इसमें साड़े चारला कैसे होंगे जो पहली बा परना है इधर मुख्य चुनावा उतने बताया है कि हरियाना में थोड़ा बदलाव किया गया है इस बार मैटी हाउसिंग सोसाइटी में भी पोलिंग स्टेशन बनाये जाएंगे अब जरा आप उमीदों की बात कर ली जाए उमीद मतलब कयास लगाए जा रहे थे कि जहार खंड और महराश्ट यहाँ पर भी चुनाव की तारीखों का एलान हो जाएगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि दोनों जगा सरकार का जो कारिकाल है वो लगवा खत्म होने वाला है महराश्ट की राजनीती में तो खेर बड़ी उथल पुथल के भी आसार है यकीन जानिये सियासत में रिष्टे और रिष्टों की सियासत यहाँ पर बड़ा खेला होने वाला है कयास ये भी थे कि बहुतर प्रदेश, मत्यप्रदेश, 36 गण कई हाई प्रोफाइल सीटे यहाँ पर हैं इन पर बाई एलेक्शन होने ये भी नहीं हुई जैसे बुद्नी एक सीट है जो शिवराज सिंग चौहान साब की हुआ करती थी एक राइपूर की एक विधान सबा सीट है खर वापस आते हैं कॉंग्रेस की तरफ से इस एहलान से पहले ही निशाना साथ दिया गया पाउन खेडा ने बकायद एक प्रेस कॉंफरेंस करी और इस तरह से उन्होंने सवाल पुछा कि चार राजियों में एक साथ चुनाव हूनी पा रहे हैं लेकिन वननेशन वर्लेक्षन की बात कई जा रही है व्ननेशन मरेलेक्षन बीजेपी की को एजेंडने में आप समझ लीजे बर बार बीजेपी इसकी वकालत करती है कमेटी बन गई है उसकी रिपोर्ट भी आ गई है खेर वापस चुनाओं पर आते हैं जम्मू कश्मीर और फिर इससे दोहरा दिया जाए कि जम्मू कश्मीर के जो इस बार के चुनाओं होंगे विशेज दरजा चिनने के बाद सरकार बनाने तक इवन सरकार बनाने तक की जो एक घटना रहेगी वो इतिहास बनेगी और माइलस्टोन इतिहास बनेगी नमस्कार